Hello everyone, this is Nitesh. अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि हिंदी के छोटे छोटे शब्दों को इंग्लिश में क्या और कैसे बोलते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। मैंने इस वीडियो में 40 प्लस इंग्लिश के शब्द बताए हैं जिनको आप हिंदी में कैसे बोलते हैं या फिर हिंदी के छोटे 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 शब्दों को इंग्लिश में कैसे और क्या बोलते हैं, इनके बारे में बताया है। अगर ये वीडियो आप लास्ट तक देखते हैं तो आप हिंदी के छोटे छोटे शब्दों को इंग्लिश में आसानी से ट्रांसलेट कर पाओगे और आप एक अच्छी खासी इंग्लिश बोल पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला वर्ड है अबाउट। अबाउट का मतलब है के बारे में। जैसे हम किसी से पूछते हैं ना कि अबाउट योर सेल्फ, कि अपने बारे में बताएं, तो अबाउट का मतलब है के बारे में। अबोव, इसका मतलब है ऊपर। अबोव ऊपर। एक्रॉस, एक्रॉस का मतलब है के पार, के पार। आफ्टर, आफ्टर का मतलब है के बाद, के बाद। अगेंस्ट, अगेंस्ट का मतलब है के खिलाफ। जैसे कई बार बोलते हैं ना, तुम उसके अगेंस्ट मत बोलो या फिर उसके अगेंस्ट मत जाना, मतलब यही है कि उसके खिलाफ मत जाना या उसके खिलाफ मत बोलो। अगेंस्ट का मतलब है खिलाफ। अमोंग, अमोंग का मतलब है के बीच में। अराउंड, अराउंड का मतलब है चारों ओर या फिर चारों तरफ। एज, एज का मतलब है जैसा, जैसा। एट, एट का मतलब है हिंदी में पर। बिफोर मीन्स से पहले या फिर पहले। बिफोर का मतलब है पहले। बिहाइंड मतलब पीछे। बिहाइंड किसी चीज़ के पीछे या पीछे। बिलो मतलब नीचे, बिलो नीचे। बिनेथ के नीचे, बिनेथ मीन्स के नीचे। बिसाइड मतलब बगल में।
इनटू मतलब में, इनटू मतलब में, हिंदी में बोलेंगे में इनटू को। नियर, नियर को हम पास में बोल सकते हैं, नज़दीक बोल सकते हैं, आप कुछ ही बोल सकते हो। नियर का मतलब है पास। नेक्स्ट मतलब अगला। ऑफ, ऑफ का मतलब है का या की या के। अपोजिट, अपोजिट का मतलब है सामने। जैसे हम कई बार बोलते हैं ना कि उसके अपोजिट, कि फलानी दुकान के अपोजिट ही मेरा घर है, या फिर उसके उस, उस गली के अपोजिट एक गली है, उस गली में मेरा घर है। अपोजिट मतलब सामने। आउट मतलब बाहर। आउटसाइड, आउटसाइड का ही मतलब बाहर ही है। ओवर के ऊपर या ऊपर। पर मीन्स प्रति। जैसे बोलते हैं ना कि पर मंथ का सब्सक्रिप्शन इतने का है, पर मतलब प्रति, मतलब एक। प्लस मीन्स जोड़। राउंड मतलब गोल। सिंस जब से। आपने कई दुकान पे या फिर कई शोरूम के बाहर लिखा होगा, जो लिखा हुआ देखा होगा, सिंस उन्नीस सौ पैंसठ, सिंस उन्नीस सौ सत्तर, तो उसका ये मतलब होता है कि जब से, कि वो उन्नीस सौ सत्तर या उन्नीस सौ पैंसठ से वो दुकान चला रहे हैं, जब से। सिंस का मतलब है से। देन मतलब से, देन का मतलब है से। ये टी एच ए एन है, टी एच ई एन वो अलग है, ये T H A N. Then मतलब से। थ्रो के माध्यम से या माध्यम से। टिल तक। जैसे बोलते हैं ना कि विद इन अंदर, विद इन अंदर।
विदाउट मतलब बिना, विदाउट मीन्स बिना। अकॉर्डिंग टू के अनुसार, अकॉर्डिंग टू के अनुसार। बिकॉज़ ऑफ की वजह से, बिकॉज़ ऑफ का मतलब है की वजह से। क्लोज टू, क्लोज टू का मतलब है बंद करने के लिए। ड्यू टू, ड्यू टू का मतलब है के कारण। जैसे बोलते हैं ना कि ड्यू टू मतलब कि जब कोई ट्रेन लेट होती है फिर कुछ भी होता है तो ड्यू टू या फिर डिले बोलते हैं। डिले का मतलब होता है लेट होना और ड्यू टू के कारण, कि मतलब किस कारण से। एक्सेप्ट फॉर के अलावा, एक्सेप्ट फॉर के अलावा। फार फ्रॉम, फार का मतलब होता है दूर और फ्रॉम से, तो मतलब से दूर, फार फ्रॉम से दूर। इनसाइड ऑफ के अंदर, इनसाइड ऑफ, इनसाइड ऑफ का मतलब है के अंदर, कि इसके अंदर क्या है। इंस्टीड ऑफ के बजाय, इंस्टीड ऑफ के बजाय। नियर टू के पास या फिर के नज़दीक आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट टू के नज़दीक या फिर आउटसाइड ऑफ के बाहर, के बाहर। प्रियर टू पहले से या फिर पहले। एज फार एज जहाँ तक, एज फार एज मीन्स जहाँ तक। एज वेल एज साथ ही साथ, एज वेल एज साथ ही साथ। इन एडिशन टू के अतिरिक्त, इन एडिशन टू का मतलब है के अतिरिक्त। सो थैंक यू फ्रेंड्स, ये हमारे फोर्टी प्लस वर्ड्स मीनिंग थे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और फ्यूचर में ऐसी वर्ड्स मीनिंग और इंग्लिश सेंटेंसेस सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। सो थैंक यू, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।